आज हम बनाने जारे सूजी की इंस्टेंट इडली, इसके लिए हमें चाहिए एक टोरी दही, एक टोरी सूजी, तेल थोड़ा सा, एक चम्मच नमक और वन फोर्थ टी स्पून मीठा सोल्डा सबसे पहले एक बावल लेंगे, उसमें तूजी को डाल देंगे, सूजी मैंने पहले से च्छान के रखी до अब इसमें डालेंगे दहीं अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब इसमें डालेंगे नमक अब यह सुझी हमारी गाड़ी है इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालें इसको पांच मिनट तक फोलने के लिए हमें रख देंगे पांच मिनट हो चुके हैं हमारा सुझी का बैटर थोड़ा सा गाड़ा हो गया अब इसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे सुझी को अच्छी तरह से फैटे तक इसमें सोब्ड़ा अच्छे से मिक्स हो जाए अब हम इडली बर्तन में तेल लगाएंगे और इसमें एक एक चम्मच बैटर का रखेंगे अब गयास पे हमने इडली कुकर में पानी पहले से गरम होने रखा है इसमें हम डाल देंगे इडली के बर्तन को अब इसमें डखकन लगा देंगे और पांच मिनट तक इसको पकड़ने देंगे पांच मिनट हो चुके हैं हम इडली को चेक करेंगे फोर्क से यह हमारी इडली पक चुकी है अब गयास हम बंद कर देंगे अब हम इडली को चम्मच से लेट में निकाल लेंगे हमारी इंस्टेंट सूजी की इडली खाने के लिए तयार है आप इसको समबर या चक्ति के साथ खाएं थैंक्स पोर वाचिन अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो कर दीजिए प्लीज थैंक्यू